नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। यहाँ पर आपके लिए लेकर आ गए मोस्ट इंपॉर्टेंट gk के क्वेश्चन जो बार बार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, तो उनको अच्छे से याद कर लीजिएगा। आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसमें ये आ सकते हैं। आपको केवल और केवल तीस प्रश्न सही करने का टारगेट है। तीस प्रश्न सही करके दिखाइए। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा संक्रामक रोग है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए इनमें से संक्रामक रोग कौन सा है? राइट आंसर क्या हो जाएगा संक्रामक रोग के लिए? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा संक्रामक रोग के लिए ऑप्शन नंबर आपका बी, खसरा एक संक्रामक रोग है। ऑप्शन नंबर बी खसरा, ये एक संक्रामक रोग की श्रेणी में आता है। ऑप्शन नंबर बी जिसने भी दिया है राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा स्क्रीन पर। पूछा गया अगले प्रश्न में कि खानवा के युद्ध में बाबर ने किसको हराया? खानवा के युद्ध में बाबर ने इनमें से किसको हराया? राइट आंसर क्या हो जाएगा खानवा के युद्ध के लिए? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा खानवा के युद्ध में बाबर ने हराया था राणा सांगा को। Option number D Rana Sanga को बाबर ने हराया था खानवा के युद्ध में। Option number D Rana Sanga यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया अगले प्रश्न में आपसे। इसमें आपसे पूछा गया अगले क्वेश्चन में, संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? संविधान का अनुच्छेद एक भारत को क्या कहा गया है? इसमें संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी राज्यों का संघ कहा गया है भारत को संविधान के अनुच्छेद एक में। ऑप्शन नंबर डी राज्यों का संघ यहां पर राइट आंसर है प्रश्न के लिए, राज्यों का संघ कहा गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, पूछा गया निम्नलिखित में से कौन उपधातु है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए इनमें से कोई जो है उपधातु है, पहचानना है कौन सी उपधातु है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ, ये सभी आपकी उपधातु हैं। यहां पर option number D right answer हो जाएगा। आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ ये सभी आपकी उपधातु हैं। Option number D right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है। इसमें पूछा गया अगले प्रश्न में उन्नीस सौ नौ के इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी? उन्नीस सौ नौ के इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा इंडियन काउंसिल एक्ट में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की बात की गई थी। ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की बात की गई थी काउंस-, इंडियन काउंसिल एक्ट में। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व। अगला क्वेश्चन पूछा गया अगले क्वेश्चन में आपसे कि सिक्के के अध्ययन को क्या कहा जाता है? बताइए सिक्के के अध्ययन को क्या कहा जाता है? सिक्के के अध्ययन को क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सिक्के के अध्ययन को कहा जाता है, यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
न्यूमिस्मेटिक्स, ऑप्शन नंबर डी, सिक्के के अध्ययन को न्यूमिस्मेटिक्स कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, न्यूमिस्मेटिक्स सिक्के का अध्ययन कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा स्क्रीन पर पूछा गया इसमें आपसे, वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाती है? वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है, शैवाल का अध्ययन किया जाता है आपका फाइकोलॉजी के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर सी, फाइकोलॉजी के अंतर्गत शैवालों का अध्ययन होता है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, फाइकोलॉजी के अंतर्गत। अगला प्रश्न देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है पृथ्वी किस प्रकार का खगोलीय पिंड है, बताइए। पृथ्वी किस प्रकार का खगोलीय पिंड है, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा? पृथ्वी किस प्रकार का खगोलीय पिंड है, तो पृथ्वी आपका है एक ग्रह। यहां पर option number B right answer है, पृथ्वी एक ग्रह है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, पूछा गया है इनमें से कौन सा राजवंश दक्षिण भारत से संबंधित नहीं है? दक्षिण भारत से इसका संबंध नहीं है। ये क्वेश्चन मैं आपको कई बार करा चुका हूं। राइट आंसर क्या है? राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, पाल वंश दक्षिण भारत से संबंधित नहीं है। पांड्य, सातवाहन और पल्लव दक्षिण भारत से संबंधित हैं। अगला प्रश्न देखिए, पूछा गया है जॉर्ज लेमेंटेयर द्वारा प्रतिपादित बिग, बिग बैंग थ्योरी को विस्तृत रूप में किसने प्रस्तुत किया? बिग बैंग थ्योरी को विस्तृत रूप में किसने प्रस्तुत किया? और राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिग बैंग थ्योरी को विस्तृत रूप में किसने प्रस्तुत किया? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा Robert, Robert Wenger. Option number यहां पर आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, Robert Wenger, option number A यहां पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखो क्या पूछा गया अगले प्रश्न में आपसे, इसमें आपसे पूछा गया अगले क्वेश्चन में, दोस्तों क्वेश्चन आप देख ही रहे हैं कितने शानदार क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें आ सकते हैं। और हमने देखिए हर एग्जाम में gk और gs आता है, साइंस आती है, gk आता है हर एग्जाम में। आपके लिए हमने दस हजार gk के mcq क्वेश्चन तैयार किए हैं। कितने? एक नहीं, दो नहीं, दस हजार क्वेश्चन। और ये दस हजार क्वेश्चन आपको तीन सौ रुपए की pdf पड़ेगी। pdf बना ली गई है, सभी को pdf व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। आप में से सब लोग व्हाट्सएप चलाते हो, व्हाट्सएप पर pdf भेज दी जाएगी। तीन सौ रुपए की pdf है, फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट कर सकते हो। जो हमारे चैनल पर शुरू से जुड़ा है उसके लिए भी, और जो नया पहली बार आया उसको मिल जाएगी। कितने क्वेश्चन मिलेंगे? दस हजार क्वेश्चन। रट लोगे ना तो gk gs महा स्ट्रांग हो जाएगी हर सब्जेक्ट में। जिसको भी pdf चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर लेना, कॉल कर लेना, मैसेज कर देना, या व्हाट्सएप पर आप संपर्क कर सकते हो नीचे दिए गए नंबर पर। जरूर ले लेना, पढ़ने वाले बच्चे आपके एग्जाम में फंस सकते हैं ये क्वेश्चन। अहमदाबाद मिल हड़ताल में मालिकों एवं मजदूरों के बीच किस मुद्दे को लेकर विवाद था? मालिकों और मजदूरों के बीच किस मुद्दे को लेकर विवाद था अहमदाबाद मिल हड़ताल में? राइट आंसर क्या है?
तो राइट आंसर हो जाएगा plague bonus, option number D, plague bonus. याद रखिएगा मालिकों और मजदूरों के बीच में प्लेग बोनस को लेकर विवाद था। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका डी राइट आंसर हो जाएगा, प्लेग बोनस। अगला क्वेश्चन देखो, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया है कि किस रोग के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा टेस्ट एंड ट्रीट नीति प्रारंभ की गई थी? टेस्ट एंड ट्रीट नीति, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं एचआईवी के लिए ये की गई थी। यहां पर आपका option number B right answer हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। याद रखिएगा एचआईवी के लिए आपकी टेस्ट एंड ट्रीट जो नीति अपनाई गई थी ये चालू की गई थी, test and treat, option number B यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले प्रश्न में आपसे क्या पूछा गया है। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि बाबर ने प्रसिद्ध तुलुगमा नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया? बाबर ने तुलुगमा नीति का प्रयोग सबसे पहले किस युद्ध में किया? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा? तुलुगमा नीति। तो राइट आंसर है पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने तुलुगमा नीति का प्रयोग किया था। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका सी, पानीपत का प्रथम युद्ध राइट आंसर है। इसमें तुलुगमा नीति का प्रयोग किया गया था। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। पूछा गया भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद था जिसमें नागरिकता संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद पांच से ग्यारह में, ऑप्शन नंबर बी। अनुच्छेद पांच से ग्यारह के अंदर जो है आपको प्रावधान दिए गए नागरिकता संबंधी प्रावधान, ऑप्शन नंबर बी यहां पर अनुच्छेद पांच से ग्यारह राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन एक यौगिक है, बताइए। यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए इनमें से यौगिक कौन है? राइट आंसर क्या हो जाएगा यौगिक के लिए? एक यौगिक कौन है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वायु, पारा, ओजोन या अमोनिया। तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी, अमोनिया एक यौगिक है। ऑप्शन नंबर डी अमोनिया एक यौगिक की श्रेणी में आता है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। अगला प्रश्न पूछा गया आपसे, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रावधानों का सार क्या था? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रावधानों का सार इनमें से क्या था? राइट आंसर क्या हो जाएगा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में? तो प्रांतों में दोहरा शासन, ऑप्शन नंबर बी। याद रखिएगा प्रांतों में दोहरा शासन प्रावधानों का सार था। मेन था कि प्रांतों में दोहरा शासन होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है, प्रांतों में दोहरा शासन। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। पूछा गया अगले प्रश्न में कि भारत का राष्ट्रपति इनमें से क्या होता है? कौन सा वाक्य भारत के राष्ट्रपति के लिए दिया गया है?
तो भारत का राष्ट्रपति राज्य का संवैधानिक अध्यक्ष होता है। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, राज्य का संवैधानिक अध्यक्ष होता है। Option number B right answer हो जाएगा राष्ट्रपति के लिए। अगला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा एक सम्मिलित नहीं है, एक गलत दिया गया है। यहां पर आपको दिए गए हैं सिक्कों के बारे में, कौन सा एक गलत है या सुमेलित नहीं है। तो देखो आहत सिक्के ये छठी शताब्दी में चलते थे, लेखयुक्त सिक्के दूसरी शताब्दी में, दीनार सिक्के चौथी शताब्दी में, जीतल सिक्के सोलहवीं शताब्दी में नहीं चलते थे। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका डी गलत है, जीतल सिक्के सोलहवीं शताब्दी में नहीं चल सक-, चलते थे, बाकी आहत छठी, लेखायुक्त दूसरी और दीनार चौथी शताब्दी में चलते थे। अगला क्वेश्चन देखो क्या पूछा गया। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है सिल्वीकल्चर वन, वनस्पति विज्ञान की वह शाखा है जिसमें किसका वर्णन होता है। सिल्वीकल्चर में किसका वर्णन होता है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या है सिल्वीकल्चर के लिए, किसका वर्णन होता है सिल्वीकल्चर में? राइट आंसर बताइए, राइट आंसर क्या हो जाएगा सिल्वीकल्चर के लिए? राइट आंसर है वन के विकास का वर्णन किया जाता है या वन के विकास का अध्ययन होता है सिल्वीकल्चर में। ऑप्शन नंबर बी वनों के विकास का अध्ययन या वर्णन राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस खगोलीय पिंड को 2006 तक ग्रह माना जाता था और उसके बाद इसे ग्रह नहीं माना जाता? कौन सा खगोलीय पिंड 2006 तक ग्रह माना जाता था लेकिन बाद में इसको ग्रह नहीं माना जाता? राइट आंसर हो जाएगा प्लूटो, ऑप्शन नंबर ए यम या प्लूटो राइट आंसर हो जाएगा प्लूटो। इसको पहले ग्रह माना जाता था, अब ग्रह नहीं माना जाता। Option number A right answer है, 2006 तक ग्रह माना जाता था, उसके बाद नहीं। अगला क्वेश्चन देखो, अजंता गुफा की चित्रकला भारत में किसके स्वर्णयुग का प्रमाण है? अजंता गुफा की चित्रकला भारत में किसके स्वर्णयुग का प्रमाण है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या है? राइट आंसर आपका बौद्ध धर्म के स्वर्णयुग का प्रमाण है। ऑप्शन नंबर ए बौद्ध धर्म के स्वर्णयुग का प्रमाण है अजंता गुफा की चित्रकला। अगला क्वेश्चन देखो, पूछा गया अगले क्वेश्चन में, आकाशगंगा है एक क्या? आकाशगंगा क्या है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से आकाशगंगा क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा आकाशगंगा के लिए? तो आकाशगंगा यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं तारों का विशाल समूह है। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका बी, तारों का विशाल समूह है आकाशगंगा। ऑप्शन नंबर बी तारों का विशाल समूह राइट आंसर है प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, पूछा गया इसमें अगले प्रश्न में, सत्याग्रह दर्शन पर आधारित गांधी जी के निम्नलिखित संघर्षों में से किसमें औद्योगिक श्रमिक वर्ग शामिल था? औद्योगिक श्रमिक वर्ग कौन से संघर्ष में या कौन से इनमें से आंदोलन में शामिल था। राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या? तो राइट आंसर है अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन किया था, उसमें शामिल था। ऑप्शन नंबर सी औद्योगिक श्रमिक शामिल था अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन में। अगला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर पूछा गया इसमें। अगले क्वेश्चन में आपसे निम्नलिखित में से किस एक कारण से एड्स फैलता है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए इनमें से किस कारण से एड्स फैलता है, राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो यहां पर आपको राइट आंसर हो जाएगा संक्रमित सुइयों तथा इंजेक्शनों के द्वारा भी फैल सकता है, ऑप्शन नंबर ए। यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संक्रमित सुइयों तथा इंजेक्शनों के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है। पूछा गया आपसे बाबर की मृत्यु कब और कहां हुई थी, बताइए। बाबर की मृत्यु कब और कहां पर हुई थी? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा? बाबर की मृत्यु कब और कहां हुई थी? राइट आंसर है आपका यहां पर 1530 ईस्वी में आगरा में, ऑप्शन नंबर सी। 1530 ईस्वी में आगरा में बाबर की मृत्यु हुई थी। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। 1530 ईस्वी में आगरा में राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखो, अगले प्रश्न में क्या पूछा गया आपसे? पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद द्वारा भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है, बताइए। भारतीय संविधान अधिकारों नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता किसके थ्रू प्रदान करता है? तो मौलिक अधिकार या मूल अधिकार। अनुच्छेद 12 से 35 तक, ऑप्शन नंबर ए। अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 तक, ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है 12 से 35, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखो, अगले प्रश्न में आपसे क्या पूछा गया है। पूछा गया निम्नलिखित में से किस पदार्थ में ऑक्सीजन नहीं है। यहां पर आपको जो पदार्थ दिए गए इनमें से किस में ऑक्सीजन नहीं होता, राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑक्सीजन नहीं है, बताइए कौन सा पदार्थ है जिसमें ऑक्सीजन नहीं है। राइट आंसर क्या हो जाएगा यहां पर? राइट आंसर हो जाएगा आपका मिट्टी के तेल में ऑक्सीजन नहीं होता, ऑप्शन नंबर सी। मिट्टी के तेल में ऑक्सीजन नहीं होता, ऑप्शन नंबर आपका सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, मिट्टी के तेल में ऑक्सीजन नहीं होता। अगला प्रश्न पूछा गया आपसे, देखिए क्या पूछा गया है कि 1946 का कैबिनेट मिशन तीन मंत्रियों से गठित था, निम्नलिखित में से कौन इसका सदस्य नहीं था? 1946 का कैबिनेट मिशन तीन मंत्रियों से गठित था, कौन इनमें से नहीं था उसका सदस्य? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर है Lord Amery, option number D. Lord Amery cabinet mission के सदस्य नहीं थे, ऑप्शन नंबर यहां पर आपका डी राइट आंसर हो जाएगा, लॉर्ड एमरी। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया आपसे इसमें क्या, भारतीय सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? भारतीय सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर इनमें से कौन होता है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर ए। भारतीय सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति होता है, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राष्ट्रपति राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, ये रहा स्क्रीन पर पूछा गया है, ऋग्वेद इनमें से किसका संकलन है? ऋग्वेद क्या है?
ऋग्वेद क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा ऋग्वेद के लिए? तो ऋग्वेद आपका स्रोतों का संकलन है, ऑप्शन नंबर ए स्रोतों का संकलन है ऋग्वेद, ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा ऋग्वेद के लिए। स्रोतों का संकलन है ऋग्वेद, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, पूछा गया है आपसे अगले क्वेश्चन में, स्पर्मोलॉजी में किसका अध्ययन होता है बताइए। स्पर्मोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्पर्मोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या है? राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए, बीज का अध्ययन होता है स्पर्मोलॉजी में। ऑप्शन नंबर ए बीज का अध्ययन होता है, राइट आंसर हो जाएगा बीज। अगला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर, पूछा गया है जब तीन चौथाई चांद दिखाई देता है तो उसे क्या कहा जाता है? जब तीन चौथाई चांद दिखाई देता है उसको क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या है? तो तीन चौथाई जब चांद दिखाई देता है उसको उन्नतोदर चंद्र कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी उन्नतोदर चंद्र कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, जब तीन चौथाई चांद दिखाई देता है तो। अगला क्वेश्चन देखिए, पूछा गया है अगले प्रश्न में कि मीनाक्षी मंदिर कहां पर स्थित है? प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहां पर है? क्या हो जाएगा राइट आंसर मीनाक्षी मंदिर के लिए? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा मीनाक्षी मंदिर है आपका तमिलनाडु में। Option number A Tamil Nadu right answer हो जाएगा मीनाक्षी मंदिर के लिए। ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पूछा गया आपसे कि हमारा सौरमंडल किस आकाश गंगा में स्थित है? हमारा सौरमंडल किस आकाश गंगा में स्थित है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर क्या है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं हमारा सौरमंडल मंदाकिनी नामक आकाश गंगा में है। ऑप्शन नंबर ए मंदाकिनी नामक आकाश गंगा में है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से किसके लिए अहमदाबाद सत्याग्रह आरंभ किया गया था? अहमदाबाद सत्याग्रह किसके लिए आरंभ किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा सूती मिल कामगारों के लिए। ऑप्शन नंबर बी सूती मिल कामगारों के लिए अहमदाबाद सत्याग्रह आरंभ किया गया था। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है। पूछा गया है एड्स जिस वायरस के कारण होता है उसका अनुवांशिक पदार्थ क्या है? एड्स जिस वायरस के कारण होता है उसका अनुवांशिक पदार्थ क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका एक stranded RNA, option number C एक स्टैंडर्ड आरएनए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो क्या पूछा गया है। पूछा गया आपसे निम्न नामों में से उसे चयनित कीजिए जो हुमायूं के भाइयों में से किसी का नाम नहीं था। हुमायूं के भाइयों में से किसी का नाम नहीं था। तो हुमायूं के भाई थे कामरान, अस्करी और दिल हिल।
हिंदाल। उस्मान हुमायूं का भाई नहीं था, ऑप्शन नंबर बी। उस्मान हुमायूं का भाई नहीं था, ऑप्शन नंबर बी उस्मान हुमायूं के भाई का नाम नहीं था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया, पूछा गया इसमें आपसे नौकरियों तथा शैक्षणिक संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रदान करता है अधिकार? तो समाज के कमजोर वर्ग के लिए राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 16 अधिकार प्रदान करता है, ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 16, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 16। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया आपसे, कौन सा पदार्थ प्रकृति में तीन अवस्थाओं ठोस द्रव गैस में पाया जाता है? ठोस द्रव गैस तीनों में पाया जाता है। यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका जल या पानी, मतलब H2O, option number A ठोस द्रव गैस तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है, H2O। अगला क्वेश्चन देखो पूछा गया है कैबिनेट मिशन योजना के विषय में कौन सा सही नहीं है? कोई एक गलत दिया गया है। कैबिनेट मिशन योजना के बारे में कौन सा गलत दिया गया है? तो पाकिस्तान की स्वीकृति कैबिनेट मिशन योजना में नहीं थी, पाकिस्तान की स्वीकृति ये नहीं थी, ये गलत दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर गलत दिया गया है। और आज का आखिरी क्वेश्चन है, पूछा गया आपसे आज के आखिरी क्वेश्चन में कि भारत के राष्ट्रपति के लिए आवश्यक योग्यता नहीं है कौन सी? तो भारत के राष्ट्रपति के लिए वह संसद के किसी भी सदन का सदस्य हो जरूरी नहीं है। जरूरी नहीं है कि लोकसभा या विधानसभा का चुनाव लड़के आया हो, ऐसे भी आप राष्ट्रपति बन सकते हो यदि ऊपर की तीनों आप फुलफिल करते हो योग्यताएं। और आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, पूछा गया इसमें आपसे कि ऋग्वेद में प्रथम सूक्त प्राय किस देवता को समर्पित होता है? ऋग्वेद में प्रथम सूक्त किस देवता को समर्पित है बताइए। आपको दो ऑप्शन दे दे रहा हूं। पहला ऑप्शन लीजिए आपका, पहला ऑप्शन अग्नि, दूसरा ऑप्शन इंद्र। इनमें से किस देवता को सबसे पहला सूक्त समर्पित है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।